2017 में जब योगी सरकार सत्ता में आई थी तो योगी जी ने एक वादा किया था कि हर क्षेत्र में गौशालाएँ बनवाएँगे। तो आपके क्षेत्र में गौशालाओं पर कितना काम हुआ है? आपके विधानसभा क्षेत्र में भावलखेड़ा ब्लॉक से जो तहबरगंज के लिए रास्ता जाती है, उसकी हालत पाँच सालों से बहुत ही ज़्यादा जर्जर है। उसके लिए वहाँ के ग्रामीण कई बार आपसे गुजारिश कर चुके हैं रोड बनवाने के लिए, लेकिन वहाँ के जो गड्ढे हैं वो तो अब तालाब का रूप ले चुके हैं। तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे? आपके क्षेत्र में कई औद्योगिक फैक्ट्रियाँ हैं जहाँ पर क्षेत्र के हज़ारों बेरोज़गार युवाओं को रोज़गार दिलाया जा सकता है, तो वहाँ पर क्षेत्र के युवाओं को रोज़गार दिलाने के लिए आपने क्या किया अभी तक? नमस्कार, मैं हूँ aakash_mishra, आप देख रहे हैं the_gali_mohall_show। आज हमारे साथ मौजूद हैं ददरौल विधानसभा क्षेत्र से भाजपा विधायक मानवेंद्र सिंह जी। विधायक जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे शो में।
धन्यवाद।
विधायक जी, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को ये बताइए कि आप मूल निवासी कहाँ के हैं और आपने शुरुआती शिक्षा कहाँ से प्राप्त की?
मैं ददरौल ब्लॉक में मेरा गांव है ढकिया परवेजपुर और मैंने प्रारंभिक शिक्षा अपने गांव ढकिया परवेजपुर से और जूनियर की शिक्षा बंथरा जूनियर हाई स्कूल से और उसके बाद स्वामी सुखदेवानंद महाविद्यालय से ग्रेजुएशन की शिक्षा प्राप्त की और वहीं से पोस्ट ग्रेजुएशन की शिक्षा प्राप्त की।
अच्छा, राजनीति की तरफ आपके कदम कैसे आए, किस तरीके से आप राजनीति में आए थे?
राजनीति में इस जनपद के सांसद रहे और बहुत बड़े नेता रहे कांग्रेस के स्वर्गीय जितेंद्र प्रसाद जी, उनके साथ मैं राजनीति में आया और उन्हीं के साथ ही मैंने राजनीति की ए बी सी डी सीखी और उस समय मैं कांग्रेस का भी जिला अध्यक्ष रहा, जिला पंचायत का भी अध्यक्ष रहा, जिला पंचायत मेंबर भी रहा। तो उन्हीं के साथ मेरी राजनीति की शुरुआत हुई।
अच्छा, पहला चुनाव आप कब लड़े थे, कौन सा चुनाव लड़े थे?
पहला हम जिला पंचायत सदस्य का चुनाव सन अठासी नवासी में लड़े थे और उसके बाद जिला पंचायत के उपाध्यक्ष बने, सन बानवे में जिला पंचायत के अध्यक्ष बने और उसके बाद कांग्रेस पार्टी के जिला अध्यक्ष बने थे।
अच्छा, आगामी जो विधानसभा चुनाव हैं उसकी तैयारी किस तरीके की चल रही है?
हमारी तो तैयारी हमेशा चलती ही रहती है, पाँच साल तैयारी ही चलती रही और राजनीति में जब से आया हूँ मैं केवल चौबीस घंटा राजनीति के ही जनता की सेवा में कार्य करता हूँ। मैं अपना ना खेती है ना कोई व्यापार है हमारा, जो खे, खेती घर परिवार वाले करते हैं, कोई बिजनेस व्यापार नहीं है जिसके लिए मुझे समय देना पड़ता हो।
अच्छा, 2017 में जब योगी सरकार सत्ता में आई थी तो योगी जी ने एक वादा किया था कि हर क्षेत्र में गौशालाएँ बनवाएँगे, तो आपके क्षेत्र में गौशालाओं पर कितना काम हुआ है?
हमारे क्षेत्र में सवा सवा करोड़ की दो गौशालाएँ, एक तो सिकरोही कांट ब्लॉक में और एक ददरौल ब्लॉक में धन्यूरा बन के तैयार हो गई हैं। सिकरोही में गौशाला चल रही है, धन्यूरा में गौशाला संचालित होनी, बाढ़ की वजह से अभी उसमें संचालित नहीं हो पाई है। और हर न्याय पंचायत स्तर पर एक एक दो दो गौशालाओं का प्रस्ताव मंजूरी के लिए स्वीकृत हो रहा है, ये गौशालाएं खोली जाएंगी।
लेकिन हमारी टीम जो है जिस गांव में भी सर्वे करने गई है तो वहां के किसानों की ये शिकायत रही है कि पिछले पाँच सालों में जो गौवंशी हैं उनसे खेतों की सुरक्षा करने के लिए रात रात भर जागना पड़ता है। ये किस लिए समस्या उत्पन्न हुई है?
गौवंश तो हमेशा ही रहा और हमेशा गाँव में रहा है, लेकिन इधर जब से बूचड़खाने बंद हुए और गौ हत्या बंद कराई गई, तब से किसानों ने अपने गाय बछड़े छोड़ दिए हैं और वही किसानों को ही रखाने पड़ते हैं। उसमें गौशालाएँ बन रही हैं और अभी गौशालाओं के लिए पैसा स्वीकृत हो चुका है और वो गौशालाएँ गांव-गांव बनेंगी।
अच्छा, आपके विधानसभा क्षेत्र में भावलखेड़ा ब्लॉक से जो तहबरगंज के लिए रास्ता जाती है, उसकी हालत पाँच सालों से बहुत ही ज़्यादा जर्जर है। उसके लिए वहाँ के ग्रामीण कई बार आपसे गुजारिश कर चुके हैं रोड बनवाने के लिए, लेकिन वहाँ के जो गड्ढे हैं वो तो अब तालाब का रूप ले चुके हैं, तो उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
उसके लिए वो रोड जो है ब्लॉक से जाती है तहबरगंज के लिए, वो रोड जिला पंचायत द्वारा बनाई गई थी और जिला पंचायत द्वारा बनाने के बाद में अभी मैंने जिला पंचायत के लिए पत्र लिखा था और जिला पंचायत की कार्य योजना में वो रोड शामिल कर ली गई है। मुझे विश्वास है कि जल्दी ही इस रोड का निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा जिला पंचायत के माध्यम से।
तो अच्छा, अभी अपने अपने क्षेत्र के आप मतदाताओं को, जनता को बताइए कि 2022 में चुनाव में वो आपको विधायक बनाएँ तो क्यों बनाएँ?
मैंने जनता के विकास के लिए कार्य किए हैं। साठ से ज़्यादा नई सड़कों का मैंने निर्माण कराया है। बड़ी बड़ी सड़कें और छोटी छोटी सड़कें लोक निर्माण विभाग द्वारा, P M G S Y द्वारा, गन्ना विभाग द्वारा और मंडी परिषद द्वारा सड़कों का निर्माण और मरम्मत का कार्य कराया गया है। सारी सड़कें मरम्मत करा दी गई हैं और मैंने एक स्वास्थ्य केंद्र, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र भावलखेड़ा ब्लॉक में सिवरा गांव में खुलवाया स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से, जहां तीस चालीस गांव के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं वहां पर प्राप्त होंगी। और एक जिगनेरा घर में बड़ा बिजली घर तैयार हो गया है और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन लाइन लाइनें बन रही हैं, उससे बिजली की सप्लाई देहात क्षेत्र में चालू हो जाएगी, उससे ग्रामीणों को लाभ मिलेगा। सैकड़ों किलोमीटर मैंने L T S T line change करवाई है और तीन चार नए बिजली घर प्रस्तावित कराए हैं। एक कहलिया में, एक औदापुर में, एक बरी खास में, एक ढकिया परवेजपुर में नए बिजली घरों की योजना संचालित कराई है। चौहना पर बिजली बिजली घर की क्षमता डेढ़ गुनी बढ़ाकर कर दी गई है और मदनापुर में भी बिजली घर की क्षमता बढ़ाने की योजना शासन स्तर पर चल रही है।
अच्छा, आपके क्षेत्र में कई औद्योगिक फैक्ट्रियां हैं जहां पर क्षेत्र के हज़ारों बेरोजगार युवाओं को रोजगार दिलाया जा सकता है, तो वहां पर क्षेत्र के युवाओं को रोजगार दिलाने के लिए आपने क्या किया अभी तक?
हमारे क्षेत्र में रिलायंस थर्मल पावर से लेकर प्राइवेट फैक्ट्रियों तक जो है, हमारे ही क्षेत्र के लोग उसमें काम कर रहे हैं और जहाँ जहाँ जो लोग रिटायर हो जाते हैं वहाँ दूसरे लोग पहुँच जाते हैं। शराब फैक्ट्री से लेकर चीनी मिल और दूसरी फैक्ट्रियों में हमारे क्षेत्र के लोग काम कर रहे हैं, उन्हें रोज़गार मिल रहे हैं, उनकी आमदनी बढ़ रही है, वो कार्य करते रहेंगे उसमें।
चलिए, ये थे हमारे साथ ददरौल विधायक मानवेंद्र सिंह जी। इसी तरीके से और भी इंटरव्यू जनता की राय देखने के लिए देखते रहिए the Gali Mohalla show.